सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का फिर से एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि SEO आपको अपने वीडियो के अंदर करना चाहिए या नहीं। तो सबसे पहला सवाल आता है कि SEO का मतलब क्या होता है। तो SEO का मतलब है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है। तो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का मतलब होता है कि आपका जो सर्च इंजन है, मतलब YouTube जो है वो दूसरे नंबर पे आता है, फर्स्ट नंबर पे गूगल आता है। तो दूसरे नंबर का जो आपका ये YouTube सर्च इंजन है उसके अंदर आपको कुछ ऐसे कीवर्ड अपने वीडियो के अंदर डालने हैं कि आपका जो भी कीवर्ड है अगर कोई भी surch करता है तो आपका वीडियो तो वहाँ पर सजेशन में भेजे। आपने जब YouTube के अंदर जाकर सर्च किया कि व्लॉग कैसे बनाए, ठीक है, तो व्लॉग कैसे बनाए ये एक कीवर्ड हो गया। अब इस कीवर्ड को आप जब भी YouTube के अंदर सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ रिज़ल्ट आएंगे। नीचे की तरफ आप जैसे ही स्क्रॉल करेंगे आपके सामने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, टॉप इस तरह के बहुत सारे रिज़ल्ट आएंगे। और वो रिज़ल्ट क्यों आता है? सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की वजह से। मतलब कि आपका जो SEO है वो स्ट्रांग है तभी आपकी वीडियो यहाँ सजेशन में आ रही है, ठीक है। अब आपने एक कीवर्ड सर्च किया कि व्लॉग कैसे बनाएं, वहाँ पर आपको मनोज डे का वीडियो सबसे पहले दिखेगा, ठीक है। शायद कोई और भी हो सकता है, मैं एक एग्जांपल के थ्रू बता रहा हूँ कि मनोज डे का वीडियो आपको दिखा, आपने उस पर क्लिक किया और उसके बाद जो वीडियो आप देख रहे हैं मनोज डे का, उसके नीचे अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो और भी सा, बहुत सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। तो वो क्या होता है, सजेशन होता है। मतलब कि मनोज दे का वीडियो इस कीवर्ड पर रैंक कर रहा है, लेकिन और भी बहुत सारे वीडियोस है जिसको आप देख सकते हैं। तो इस तरह से काम करता है सर्च इंजन, और आपका कीवर्ड भी इस तरह से सर्च किया गया है तो वो यहाँ पर रैंक में आ सकता है और आपकी वीडियो और लोगों तक जा सकती है। तो ये होता है SEO। तो आपको अपने वीडियो के अंदर SEO करना चाहिए या नहीं? तो बहुत सारे यूट्यूबर्स बोलते हैं कि SEO का कोई मतलब नहीं है, आप SEO मत कीजिए, आप सिर्फ वीडियो डालते रहिए, वीडियो डालते रहिए। तो भाई साहब, मैं दो साल से एक चैनल पर काम कर रहा हूँ, वीडियो डालता रहता हूँ, SEO भी करता हूँ, फिर भी मेरी YouTube चैनल रैंक नहीं हुई। मुझे वॉच टाइम भी कंप्लीट नहीं हुआ है चार हज़ार घंटे का, सिर्फ पंद्रह सौ घंटे का ही वॉच टाइम मिला है। तो दो साल से मैं ये कर रहा हूँ। अब मुझे पता चल गया है कि आपको अपनी वीडियो के अंदर SEO करना ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप SEO करते हैं तो आपका वीडियो रैंकिंग में आएगा और आपकी चैनल ग्रो होगी।
अगर आप शॉर्ट वीडियो डालते हैं, आपकी एक शॉर्ट की अलग से चैनल है, तो उसके ऊपर आप अगर शॉर्ट के अंदर भी आ, कुछ कीवर्ड डालेंगे, मतलब कि SEO करेंगे, तो आपका शॉर्ट भी सर्च रिजल्ट में आएगा। वैसे तो शॉर्ट सेक्शन में ही सब शॉर्ट दिखते हैं, लेकिन जब आप कोई कीवर्ड को surch करते हैं तो वहाँ पर अगर नीचे आपका शॉर्ट इस कीवर्ड पर है तो नीचे सजेशन में आएगा। तो इस तरह से शॉर्ट पर भी SEO करना चाहिए मेरे ख्याल से, बाकी आपके ऊपर है। आपकी वीडियो पर एक अच्छा SEO कैसे कर सकते हैं जिसकी वजह से आपका वीडियो रैंक हो। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हमें क्या करना है, हमारा जो भी चैनल का नेम है उस चैनल नेम को unique channel name बनाना है। मतलब कि हमारी चैनल का नेम जो होना चाहिए वो यूनिक होना चाहिए। जब भी कोई surch करे तो उस नाम से ना तो कोई चैनल होना चाहिए और ना ही किसी की वीडियो के अंदर वो कीवर्ड होना चाहिए। अगर वो कीवर्ड किसी के वीडियो के अंदर है और वो वीडियो रैंक कर रही है तो जब भी कोई आपकी चैनल को surch करेगा तो आपकी चैनल नहीं उनको दिखाई नहीं देगी, सिर्फ वो वीडियो दिखाई देगा जो उस चैनल नेम के ऊपर रैंक कर रहा है। तो हम हम सबसे पहले हमारा चैनल का नेम ढूंढेंगे, मतलब कि एक नेम surch करेंगे। और किस तरह से surch करते हैं मैं आपको ले जाता हूँ मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे, और वहाँ जाकर हम देखते हैं कि किस तरह से हम एक यूनिक नेम को ढूंढ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हमारे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं कि यूनिक नेम किस तरह से ढूंढे। ठीक है, केडी वेडिंग फोटोग्राफी। तो ये अगर चैनल मैं यहाँ पर surch करता हूँ केडी वेडिंग फोटोग्राफी, ठीक है, इस तरह से अगर मैं यहाँ पर surch करता हूँ तो सिर्फ यहाँ पर हमारी ही चैनल सबसे पहले दिखेगी। ठीक है, यहाँ पर आपको मेरी चैनल दिख रही है सबसे पहले। तो इस तरह से आपको एक यूनिक नेम ढूंढना है जो कि ना तो कोई और चैनल होना चाहिए। चलो मैं एक दूसरा चैनल यहाँ पर लिखता हूँ। मैं लिखता हूँ मेरा नाम मिलन गोस्वामी। ठीक है, समझ लो कि मुझे मिलन गोस्वामी के नाम से चैनल बनाना है। तो मैंने यहाँ पर surch किया। अगर मैं यहाँ पर surch करता हूँ तो मिलन गोस्वामी के नाम पे और ऑलरेडी ये चैनल यहाँ पर बना हुआ है। ठीक है, और यहाँ पर कुछ वीडियो के अंदर भी ये नेम मिक्स हुआ है। ठीक है, यहाँ पर भी कुछ ये नेम भी आ रहा है, यहाँ पर भी मिलन गोस्वामी लिखा हुआ है। तो अगर मैं मिलन गोस्वामी चैनल के ऊपर काम करूँगा तो मेरी चैनल यहाँ पर सर्च करने पर किसी के सामने नहीं आएगी। ठीक है, अगर किसी के सामने नहीं आती है तो फिर मेरी वीडियो रैंक होने की कोई संभावना नहीं है। तो आपको एक सबसे पहले यूनिक नेम ढूंढ लेना है। ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर एक यूनिक नेम को लिखना है। तो चलो मैं यहाँ एक और नेम लिख लेता हूँ, मिलन व्लॉग्स। ठीक है, मिलन व्लॉग लिखते हैं, यहाँ पर सर्च करते हैं तो यहाँ आपको मिलन व्लॉग, मिलन मिलन बहुत सारे यहाँ पर मिलन है। तो ये रहा द मिलन व्लॉग्स। तो मिलन व्लॉग्स के नाम पर भी चैनल है और अभी तक यहाँ पर आप फ़िल्टर भी कर सकते हैं कि फ़िल्टर के अंदर आप क्या कर सकते हैं, चैनल। ठीक है, तो देखिए मिलन व्लॉग के नाम पे चैनल है already, the Milan vlog, the Rathod vlog, Milan vlogs. ठीक है, तो इस तरह की अगर चैनल ने यहाँ पर है तो हमारा कोई भी चांस नहीं बनता कि हमारी चैनल रैंक करे। तो आपको एक यूनिक नेम ढूंढना है। यहाँ जाएंगे हम कस्टमाइज़ में। कस्टमाइज़ में जाने के बाद यहाँ पर खोलने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या कस्टमाइज़ करना है। आपने अपनी चैनल का एक यूनिक नेम ढूंढ लिया है, चैनल बना दी है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर सेटिंग लिखा हुआ मिलेगा। ये यहाँ पर लेफ़्ट साइड में नीचे की तरफ जो मेरा कर्सर दिख रहा है आपको, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको एक दूसरे नंबर का ऑप्शन है चैनल। ठीक है, चैनल के ऊपर क्लिक कीजिए। चैनल के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ दो बॉक्सेस नज़र आएंगे। एक तो ये है, यहाँ पर आपको अपनी मतलब कि आपकी कंट्री को सिलेक्ट कर लेना है। हमने यहाँ पर इंडिया कर दिया है, ये करना ही पड़ेगा आपको, तभी आपकी वीडियो इंडिया के अंदर रैंक होगी। और ये कुछ यहाँ पर मैंने कीवर्ड डाल रखे हैं, तो ये कीवर्ड हमारे चैनल के कीवर्ड है। मतलब कि आपकी चैनल अगर इन कीवर्ड पर कोई सर्च करता है तो आपकी चैनल का वीडियो वहाँ पर दिखे। यहाँ पर हमने नेम, जो चैनल का नेम ढूंढ रहे थे, वहाँ पर जैसे सबकी चैनल आ रही थी उसी तरह से अगर आप इन कीवर्ड को यहाँ पर डाल देते हैं तो आपकी चैनल भी इन कीवर्ड पर रैंक करेगी। उसके बाद आपको यहाँ ओके कर देना है, सेव कर देना है।
उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको डिफ़ॉल्ट सेटिंग करनी है। मतलब कि जब भी आप कोई वीडियो अपलोड करें तो आपका डिस्क्रिप्शन जो होता है उसके अंदर आपको एक ही बार यहाँ पर सेटिंग करना है। उसके बाद आपको बार-बार एक ही चीज़ लिखना नहीं पड़ेगा। मतलब कि अगर आपके आपने कोई प्लेलिस्ट बनाई है तो प्लेलिस्ट का लिंक भी वहाँ पर दे दीजिए। तो एक बार ही यहाँ पर डिफ़ॉल्ट लिख कर रख देना है। उसके बाद आप जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो वो डिफ़ॉल्ट वहाँ पर सेटिंग आ जाएगी। उसके बाद आपको कुछ भी यहाँ पर नहीं करना होगा। तो डिफ़ॉल्ट सेटिंग कैसे करेंगे, यहाँ चैनल के बिल्कुल नीचे आपको बगल में दिख रहा होगा अपलोड डिफ़ॉल्ट, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। अपलोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ये डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा होगा। ये रहा डिस्क्रिप्शन, ठीक है। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको क्या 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 लिखना है, सबसे पहले तो आपको अपनी जो सोशल मीडिया अकाउंट है उन लोग को यहाँ पर लिख लेना है, ठीक है। सोशल मीडिया अकाउंट को लिख दिया। उसके बाद आपको अगर आपके अमेज़ोन अकाउंट का जो लिंक होता है वो भी यहाँ पर आप लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप कोई आ, आ, आपकी कोई प्लेलिस्ट है तो उसको भी यहाँ पर लगा सकते हैं। आपकी कोई अगर अदर चैनल है तो उसको भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। तो उस तरह से आप यहाँ पर डिफ़ॉल्ट सब कुछ लगा सकते हैं। डिफ़ॉल्ट लगाने के बाद यहाँ पर नीचे जाएंगे तो यहाँ टैग का ऑप्शन मिलेगा आपको। टैग के ऑप्शन में आप क्या लिख सकते हैं कि आपकी चैनल का नाम लिख सकते हैं और आपने जो भी लैंग्वेज सिलेक्ट की है उस लैंग्वेज को भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पर अपना लैंग्वेज लिख दिया, अपनी चैनल का नेम लिख दिया और यहाँ पर आपको कर देना है सेव। तो इतना होने के बाद आपकी चैनल SEO हो गया है, आपकी चैनल का SEO हो गया है। अब आप अब जब वीडियो डालेंगे तो उसके ऊपर SEO कैसे करना है तो अब हम वो देखेंगे। तो अब आपकी चैनल चैनल का SEO हो चुका है। तो अब आपको एक वीडियो का टॉपिक ढूंढना है, आपको एक निच सिलेक्ट करना है। निच सिलेक्ट करने के लिए आप YouTube के अंदर ही जा सकते हैं, वहाँ पर बहुत सारी निचेज है, उनमें से कोई एक निच को आप चुन लीजिए। वैसी निच चुनिए जिसके अंदर आपका इंटरेस्ट हो। तो आपको क्या करना है, एक निच सिलेक्ट करना है और उसके ऊपर आपको वीडियो बनाना है। अब वीडियो के अंदर बहुत सारे टॉपिक होते हैं, जैसे कोई एजुकेशन टॉपिक हो या फिर कोई कॉमेडी हो या फिर कोई प्रैंक वीडियो हो, तो इस तरह के बहुत सारे नीचेज होते हैं। अगर आप कुकिंग वीडियो बनाते हैं तो बहुत सारे नीचेज है, आप उनमें से एक नीच को सिलेक्ट कीजिए और उसके ऊपर रिसर्च कीजिए। आप एक टॉपिक सिलेक्ट कीजिए। टॉपिक सिलेक्ट करने के बाद आपको वीडियोस देखना है कि कौन सी वीडियो मैं बनाऊंगा तो मेरी वीडियो चलेगी। तो आपको एक एवरग्रीन वीडियो सबसे पहले अगर आप नए चैनल बना रहे हैं तो आपको एवरग्रीन वीडियो डालने होंगे। ये हमारा चैनल है यूट्यूब टिप्स के रिलेटेड। तो यूट्यूब टिप्स के अंदर एवरग्रीन जो कंटेंट होता है वो क्या होता है, subscriber kese Badhaye, हमारे वीडियो के views kaise badhaye, ठीक है, हमारे वीडियो को हम SEO कैसे करें, तो इस तरह के टॉपिक कुछ सबसे पहले आप बना दीजिए, तो उसके ऊपर आपके व्यूज़ आने की संभावना ज़्यादा होती है। तो सबसे पहले आपको टॉपिक सिलेक्ट करना है, नीच सिलेक्ट करनी है और उसके बाद आपको रिसर्च करना है। यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोज़ है। लोग बोलेंगे कि यहाँ पर बहुत सारा कंपटीशन है। हाँ, कंपटीशन है, लेकिन आपको क्या करना है, दस वीडियो को देखना है और उसके दसों वीडियो का निचोड़ निकाल कर एक अच्छी वीडियो, स्ट्रॉन्ग वीडियो बनानी है, ताकि देखने वाले को अच्छा लगे, मतलब कि कुछ ना कुछ सीखने को मिले, तभी वो आपकी वीडियो फुल वॉच करेगा। तो जितना आपकी वीडियो को फुल वॉच करेगा उतना आपको ज़्यादा वॉच टाइम मिलेगा, ठीक है। तो इससे आपका वॉच टाइम भी बढ़ेगा। आपने एक नीच सिलेक्ट कर दी है, ठीक है, कौन सा टॉपिक आपको रखना है वो सिलेक्ट कर लिया है। अब आपको कीवर्ड फाइंड करना है। तो कीवर्ड फाइंड करने के लिए कैसा कीवर्ड आपको फाइंड करना है जिसका सर्च रिजल्ट ज़्यादा हो और उसके ऊपर कंपटीशन बहुत कम हो, तो उस तरह के आप अगर कीवर्ड डिफाइन करेंगे तो उस कीवर्ड पर आपकी वीडियो रैंक करने की संभावना ज़्यादा होती है, ठीक है। उस तरह के कीवर्ड आप कहाँ से लाएंगे, कैसे ढूंढेंगे? अगर इसके ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा अलग है, वो टॉपिक थोड़ा अलग है, ठीक है। विड I Q के बारे में हमने एक वीडियो बनाया है, यहाँ आई बटन में आपको मिल जाएगा। और अगर आप ट्यूब बडी के बारे में चाहते हैं तो उसका भी वीडियो हम बनाएंगे, ठीक है। अगर आप चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, कमेंट करेंगे उसका रिप्लाई भी मिलेगा, वीडियो भी बनेगी। तो आज का वीडियो सिर्फ SEO के बारे में है। तो चलिए हम बात करते हैं SEO की। तो अब हमें क्या करना है, हमें उसके ऊपर कुछ कीवर्ड जैसे फाइंड करेंगे, उसके ऊपर हमें टॉपिक लिखने हैं, कुछ पॉइंट लिखेंगे या फिर स्क्रिप्टिंग करेंगे, पूरा एक स्क्रिप्ट लिखेंगे या फिर कुछ कुछ पॉइंट लिख लेंगे और उस पॉइंट के ऊपर हम वीडियो बनाएंगे। अब वीडियो बनाने के लिए आपके पास अगर मोबाइल है तो मोबाइल भी चल सकता है, डीएसएलआर है तो डीएसएलआर से भी वीडियो बना सकते हैं। अगर आपके पास एक अच्छा मोबाइल है तो उससे आप वीडियो बना सकते हैं। मैंने पहले वीडियो बनाई थी, मैंने एक पुरानी चैनल है जो मैं अभी आपको बताऊंगा, उस चैनल पर मैंने पहले वीडियो मोबाइल से ही बनाया था और अभी मैंने कैमरा लिया है तो ये चैनल पर मैं कैमरे से वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो आप अगर मोबाइल है, कैमरा है तो कोई भी चल सकता है। अच्छा सा एक माइक ले लीजिए, ठीक है। इस तरह का एक माइक आपको आएगा, एक हज़ार रुपये के अंदर अंदर आ जाएगा। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप परचेस कर सकते हैं। एक अच्छी सी लाइट ले लीजिए, ठीक है। आपका सेटअप रेडी है। अगर पीछे बैकग्राउंड अच्छा नहीं है तो आप ग्रीन स्क्रीन का यूज़ करके बैकग्राउंड को भी रिमूव कर सकते हैं। तो ग्रीन इन सब की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आपने वीडियो बना लिया, अब आपको क्या करना है, वीडियो को अपलोड करना है। तो अपलोड करने के लिए आपको मैं ले जाता हूँ मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पर और दिखाता हूँ कि अपलोड वीडियो करते समय हमें कौन सा SEO करना है। तो हमने हमारी चैनल का नेम रख लिया, ठीक है, कौन सा निश है वो सिलेक्ट कर लिया है और वीडियो के बारे में भी देख लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, हम जब वीडियो अपलोड करने चाहेंगे तो हमें एक टाइटल की ज़रूरत होगी, ठीक है। तो टाइटल के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर YouTube के अंदर ही जाकर टाइटल को surch करेंगे। तो हम यहाँ पर surch करते हैं कि बेस्ट वेडिंग फोटोग्राफी के लिए कैमरा कौन सा अच्छा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर surch करता हूँ बेस्ट वेडिंग फोटोग्राफी कैमरा। यहाँ पर आप नीचे अगर देखें तो बहुत सारे यहाँ पर कीवर्ड आपको दिख रहे होंगे सजेस्टेड के अंदर। तो ये सभी कीवर्ड ऑटो सजेस्टेड में आते हैं। विडआईक्यू या ट्यूब बडी से भी आप keyword research कर सकते हैं, लेकिन आप youtube channel के अंदर भी keyword research कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर लिखा कि बेस्ट वेडिंग फोटोग्राफी, तो यहाँ पर best wedding photography camera, best wedding photography camera 2022। तो इसके ऊपर हम surch करें, ये हमें कीवर्ड अच्छा लग रहा है तो इस कीवर्ड को हम करेंगे यहाँ से कॉपी और यहाँ पर हम जाएंगे हमारे नोटपैड में और वहाँ जाकर हमें इस नोटपैड के अंदर हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम लगाएंगे यहाँ हैश, एक डंडा लगाएंगे। डंडा मतलब दो कीवर्ड को अलग करने के लिए बीच में एक लाठी जैसा आता है, उसको लगा देते हैं, ठीक है। तो अब हमें एक दूसरा कीवर्ड ढूंढना है, बेस्ट वेडिंग फोटोग्राफी कैमरा 2022, ठीक है। तो अब हम दूसरा कीवर्ड क्या ढूंढेंगे कि यहाँ से हम रिटर्न जाएंगे और मैं सिर्फ ये आगे से बेस्ट को निकाल देता हूँ। वेडिंग फोटोग्राफी के लिए तो यहाँ पर और भी सजेस्ट में कुछ कीवर्ड आ रहा है, वेडिंग फोटोग्राफी के लिए कौन सा कैमरा बेस्ट है, ठीक है। तो ये कीवर्ड भी मुझे अच्छा लग रहा है क्योंकि ये सब चीज़ें लोग सर्च करते हैं, ठीक है। तो सर्च करते हैं, जितने लोग सर्च करेंगे तो हमारा वीडियो भी वहाँ पर आएगा। तो हमें यहाँ इस कीवर्ड को भी पेस्ट कर देते हैं। तो हमारा यहाँ पर एक टाइटल, मतलब कि एक स्ट्रॉन्ग टाइटल बन चुका है, ठीक है। टाइटल हमने कर दिया है। तो अब हमें क्या करना है, अब हम जाएंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन कैसे लिखना है, किस तरह से आप लिखेंगे, उसके बारे में मैं बताता हूँ। वीडियो डिस्क्रिप्शन अगर आप देखें तो यहाँ पर हमने एक टाइटल, मैंने यहाँ पर एक इस वीडियो का टाइटल यहाँ पर रखा है। इस वीडियो के अंदर मैंने ये टाइटल रखा है। तो इसी टाइटल को आप कॉपी करके यहाँ पर लिख लीजिए सबसे पहले, ठीक है। ये भी एक SEO का पार्ट है, यहाँ पर आप इस तरह से लिख सकते हैं। उसके बाद आप अपने सोशल मीडिया के लिंक लगा सकते हैं, ठीक है। अगर आपकी दूसरी कोई चैनल है तो उस चैनल का लिंक भी यहाँ पर आप लगा सकते हैं। अगर आप एफिलिएट प्रोग्राम में ज्वाइन किए हैं अमेज़ोन के, तो वहाँ पर आप अमेज़ोन के लिंक्स भी लगा सकते हैं। और इस लिंक पर क्लिक करके कोई अगर परचेस करता है कोई भी प्रोडक्ट, तो उसका आपको बेनिफिट मिलता है, मतलब कि कमीशन मिलता है, ठीक है। और कुछ और भी लिखना होता है, मैं आपको एक मिनट यहाँ पर आपको एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन लिखना है अपने वीडियो के बारे में, ठीक है। अगर आप लिखना चाहते हैं तो, अगर लिखेंगे तो अच्छा होगा, क्योंकि आपको क्वेरीज लिखनी है इस वीडियो के अंदर क्या है आपको बताना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ आ, हमारे INSTAGRAM और ये सब लिंक यहाँ पर सोशल मीडिया के लिंक लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको चैनल जो भी वीडियो है उसकी क्वेरीज लिखनी है, मतलब इस वीडियो के अंदर आप क्या-क्या बता सकते हैं, किसके बारे में ये वीडियो है, मतलब दो तीन ऐसी लाइन लिखे जिसके साथ आप आपकी वीडियो रैंक करें। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी लिख देनी है, ठीक है। यहाँ पर आपको सब्सक्राइब के लिए भी लिख देना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एक प्लेलिस्ट का लिंक भी हमने यहाँ पर लगा रखा है, प्लेलिस्ट का लिंक भी लगा सकते हैं, ठीक है। आपने यहाँ पर देखिए हमने कुछ अमेज़ोन के लिंक लगाए हैं, ठीक है। यहाँ पर हम लिखेंगे thanks for watching this video. उसके बाद यहाँ पर हमने दो हैशटैग भी लगाए हैं। आप यहाँ पर पंद्रह से ज़्यादा हैशटैग मत लगाना और टाइटल में तो बिल्कुल ही मत लगाना, क्योंकि टाइटल में हैशटैग लगाने से कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ पर हम हैशटैग भी सर्च कर सकते हैं, hashtag Y O U T U B E S E O. तो यहाँ ऑटो सजेशन में आ रहा है YouTube SEO tips, YouTube SEO 2022। तो इसको हम यहाँ से कॉपी करके अपने यहाँ के अंदर यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप 15 से ज़्यादा हैशटैग मत लगाना। कहता हूँ कि आप कम से कम आठ या सात लगाए, बहुत ज़्यादा मत लगाए, क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग यहाँ पर दुनिया भर के टैग लगा देते हैं, ठीक है, यहाँ पर हैशटैग लगा देते हैं। तो ये सब आपको नहीं करना है। तो यहाँ टैग की बात करें तो हम टैग कैसे लगाएंगे। टैग लगाने के लिए आपको वैसे ही लगाने हैं जैसे हमने टाइटल के लिए बात करी थी। टाइटल हमने जब ऑटो सजेशन में जाके सर्च किया था, यूट्यूब में जाके सर्च किया था, ऑटो सजेशन में जो भी टाइटल आया उसको हमने यहाँ पर टाइटल बना दिया, ठीक है। वहाँ पर लॉन्ग टेल कीवर्ड और शॉर्ट टेल कीवर्ड दोनों से आप एक अच्छा टाइटल बना सकते हैं। और यहाँ पर भी आप लॉन्ग टेल और शॉर्ट टेल कीवर्ड का यूज़ कर सकते हैं।
यहाँ पर आप टैग लगा सकते हैं। टैग के अंदर आप वीडियो से रिलेटेड ही टैग लगाए और किसी के टैग मत लगाए, वरना मिसलीडिंग मेटा डेटा का प्रॉब्लम हो सकता है या फिर मोनेटाइज नहीं होगी। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि किस तरह से आप टैग टाइटल डिस्क्रिप्शन लगाएंगे। टैग टाइटल डिस्क्रिप्शन हमने कंप्लीट कर लिया है कि किस तरह से हमें टैग टाइटल और डिस्क्रिप्शन लगाना है। अब बात करते हैं हम थंबनेल की। तो थंबनेल कैसे बनाना है, किस तरह से बनाना है, हमने एक वीडियो बना दिया है, यहाँ आई बटन में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। तो थंबनेल कैसे बनाते हैं वो आप देख लीजिए। थंबनेल के अंदर आप कुछ क्लिक बेट कर सकते हैं। थंबनेल ही कुछ ऐसा होता है कि आपको अट्रैक्ट करता है। अट्रैक्टिव थंबनेल बनाना है तभी आपकी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा देखी जाएगी। अब एक और भी चीज़ है जो SEO के अंदर बहुत ही काम करती है और आपकी एक वीडियो से आपकी और भी वीडियो चल सकती है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जब आप कहीं पर भी जाते हैं, कहीं कोई मिठाई की दुकान है तो वहाँ पर आपको कचौरी, समोसा वो सब मिलेगा, ठीक है, और वो सब मिलेगा। उसके अलावा भी आप अगर देखेंगे वहाँ पर तो जैसे जैसे सीज़न आते हैं, सीजनेबल, उस तरह की आपको मिठाई वहाँ पर देखने को मिलेगी। सीजनेबल मिठाई मतलब जो भी सीजनेबल चीज़ है वो आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी काउंटर के ऊपर, ठीक है। तो जब आप वो चीज़ लेंगे तो आपकी नज़र जाएंगी समोसा और कचौरी के ऊपर, तो वो भी आप परचेस करेंगे। मतलब कि मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आपकी एक वीडियो बहुत अच्छी चल रही है, ठीक है, एक वीडियो अच्छी चल रही है और उस वीडियो से रिलेटेड आप अगर दूसरी वीडियो भी सजेस्ट करते हैं अपने व्यूअर्स को, तो वो वीडियो भी चलने की संभावना है। तो वो हम कैसे करेंगे, उसके लिए आपको क्या करना होगा, आप i card में भी वीडियो लगा सकते हैं और end screen में भी आप दो वीडियो लगा सकते हैं, तीन वीडियो भी लगा सकते हैं। मैंने आपको अभी अभी बोला कि आप अगर चाहते हैं कि थंबनेल कैसे बनाए तो यहाँ i card में जाकर देख लीजिए, वहाँ पर मैंने एक वीडियो डाला है। आप बोल सकते हैं कि आप अगर थंबनेल बनाना चाहते हैं, अच्छे से थंबनेल बनाना चाहते हैं, अपने मोबाइल से थंबनेल बनाना चाहते हैं, तो i card में वीडियो पड़ी है, आपका जाकर देख सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी और भी वीडियो को आप प्रेजेंट कर सकते हैं और आपका वॉच टाइम बढ़ा सकते हैं कि किस तरह से आप अपनी वीडियो को सजेस्ट करेंगे i card में और end screen में। तो यहाँ पर हम एक वीडियो खोल लेते हैं, ये वीडियो हम ओपन करते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हमने i card लगाया है, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। पहले end screen के बारे में देख लेते हैं। end screen मैंने लगाया है, यहाँ पर देख सकते हैं, ये एक, दो और तीन वीडियो मैंने यहाँ पर end screen में लगा दिए हैं। अगर आप चाहे तो दो लगा सकते हैं, तीन लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आपको क्या करना है, चलो इसको मैं पहले हटा देता हूँ, ठीक है। आप कैसे लगा सकते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ से जाएंगे एलिमेंट में, एलिमेंट में जाकर वीडियो पर क्लिक करेंगे। वीडियो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ आप नीचे चूज़ स्पेसिफिक वीडियो पर क्लिक कर लेंगे। उसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने सभी वीडियो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपको जो भी वीडियो आपने बताई है उस वीडियो को क्लिक करके यहाँ पर सेव कर देना है, तो आपकी वीडियो end screen में लग जाएगी। अब i card के अंदर कैसे वीडियो लगाते हैं वो अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ पर देखिए, ये वीडियो के नीचे के भाग में आपको i card लिखा हुआ मिल जाएगा। ये है i card, ठीक है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर i card दिख रहे होंगे, मैंने लगा रखे हैं। और आप अगर दूसरा i card लगाना चाहते हैं तो यहाँ से वीडियो को ओपन कीजिए। जहाँ पर भी आपने बोला है कि i card में वीडियो है उसके ऊपर जाकर क्लिक कीजिए और उस टाइम पर आपको यहाँ पर कार्ड के ऊपर क्लिक करना है, वीडियो के ऊपर क्लिक करना है और आपने जो भी वीडियो बोला है उस वीडियो को सिलेक्ट कीजिए और वो वीडियो आपकी वहाँ पर लग जाएगी। ये i card में आपकी वो वीडियो आ गई है जिस वीडियो के लिए आपने बोला था, ठीक है। तो इस तरह से आप किसी भी वीडियो को i card के अंदर लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने वीडियो का पूरा SEO कर सकते हैं। इस तरह से आप अगर अपनी वीडियो को अपलोड करेंगे, इस तरह से टैग, टाइटल, डिस्क्रिप्शन लगाएंगे तो आपकी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा सजेशन में जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा सर्च रिजल्ट में जाएगी और ज़्यादा से ज़्यादा वॉच टाइम भी लाएगी। तो इस तरह से आप अपनी वीडियो का SEO कीजिए, आपकी वीडियो 100% ग्रो होगी, ठीक है। तो आपने देखा कि इस तरह से आप i card के अंदर भी वीडियो लगा सकते हैं और end screen में भी वीडियो लगा सकते हैं। तो आज का ये वीडियो मैंने पूरा का पूरा वीडियो SEO के बारे में बताया है। अगर आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत आती है, कहीं पर भी आप अटकते हैं, कहीं पर भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप हमको कमेंट कर सकते हैं, INSTAGRAM FACEBOOK पर मैसेज कर सकते हैं। और हमें INSTAGRAM FACEBOOK पर अभी तक आप लोगों ने फॉलो नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, जाकर फॉलो कर लीजिए, ताकि अगर यहाँ पर आप हमें बात, हमारे साथ बात नहीं कर सकते कमेंट के अंदर तो वहाँ पर भी आप हमसे बात कर सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं पर हम ख़त्म करते हैं। अगर आपको कुछ भी क्वेरीज है तो आप पूछ सकते हैं और आगे कौन से वीडियो चाहिए उसके बारे में भी अगर आप बताएंगे तो वो वीडियो भी आएंगे। तो चलिए आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं और मिलते हैं दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।